हेलो फ्रेंड्स, मैं बिट्टू तिवारी। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाली नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। फ्रेंड्स, आप सबकी रिक्वेस्ट ये थी कि मैम हम किस किस क्वेश्चन के अंदर जो है क्लेम कर सकते हैं, ठीक है, तो इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। जैसा कि यहाँ पे आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि जो आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है ये आपका यूनिट फर्स्ट से है और इस क्वेश्चन के अंदर जो आपका ट्रू आंसर है वो 1911 मतलब 1911 जिस ऑप्शन में है वही आपका ट्रू आंसर है। बट जो आंसर की में आपकी मिली है वो आपका option number fourth that means 1912 दिया गया है, जो कि आपकी रॉन्ग आंसर की है। आपको इसके ऊपर क्लेम करना है कि जो इसका आंसर है वो 1911 सही है, ठीक है। Means the eigen space of each eigen value has dimension 1, ठीक है। जो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर आपको दिखाई दे रहा है ये आपका क्वेश्चन आईडी 487 है और ये आपका यूनिट सेकेंड का क्वेश्चन है। इसके अंदर यदि हम ट्रू ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे जो आपका 1948 है ये वाला ऑप्शन आपका ट्रू ऑप्शन है। R has at least 2 prime ideals, ठीक है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ये आपका यूनिट थर्ड का क्वेश्चन है। इसके अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ पे कहता है not parabolic for all x y belongs to real number. और जब हम क्या करेंगे, पहले वाले ऑप्शन को सोल्व करेंगे तो यहाँ पे S square minus four R T जब करेंगे तो एक्स की पावर फोर मिलेगा, और जब x y belongs to real number है और जब हम x is equals to zero दे देंगे तो S square minus four R T x की पावर फोर है और एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। That means S square minus four R T equals to zero हो जाएगा जब x is equals to zero होगा। और एक्स वाई बोलता भी है कि रियल नंबर से बिलोंग करता है। इसका मतलब इस क्वेश्चन के अंदर सभी के सभी ऑप्शन रॉन्ग दिए गए हैं। जिस भी स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को सोल्व किया है उसे जो है मार्क मिलने चाहिए और उसको मार्क मिलेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है आपका रॉन्ग क्वेश्चन डाला गया है, ठीक है। सभी के सभी ऑप्शन रॉन्ग है, किसी भी ऑप्शन को यदि आप अटेम्प्ट करते हो तो आपको मार्क मिलना चाहिए, ठीक है। इसके ऊपर भी आपको क्लेम करना होगा। और ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो के अंदर आप देख पा रहे होंगे 509 दैट मीन्स 509 यूनिट फर्स्ट का क्वेश्चन है। यहाँ पे लिमिट इन्फीरियर और लिमिट सुपीरियर है और यहाँ पे यदि हम बात करें तो ट्रू जो आपका है, यहाँ पे जो आपका ट्रू ऑप्शन है वो 2033 और 2034 जो आपका आंसर है ये करेक्ट है। बट यहाँ पे जो आंसर की है उसके अंदर एक ही ट्रू बोला गया है, जी नहीं, यहाँ पे जो ट्रू है जो आपको क्लेम करना है यहाँ पे दोनों के दोनों ठीक है, 2033 भी और 2034 भी, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका wronskian का क्वेश्चन है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। और इसके अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ पे जो है इक्कीस तिरसठ और इक्कीस चौंसठ दोनों ऑप्शन आपके ट्रू ऑप्शन होंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है कहता है जब wronskian की वैल्यू टी नोट जब आपका बिलोंग करता है ओपन इंटरवल ए बी में, एक पॉइंट पे wronskian की वैल्यू जीरो है तो इसका मतलब wronskian की वैल्यू उस इंटरवल पे क्या होगी, जीरो रहेगी, हर एक पॉइंट पे जीरो रहेगी, तो ये ठीक है। और एक पॉइंट पे यदि वन आ गई तो इसका मतलब ये जो wronskian है वो हर पॉइंट पे क्या रहेगी, वन ही रहेगी। एक बार वन हो गई तो वो वन ही रहेगी, ठीक है, हर एक पॉइंट पे। ओके, तो इसका मतलब जो है wronskian वाले क्वेश्चन में इक्कीस तिरसठ और इक्कीस चौंसठ ठीक है। इसके आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं, जो आपका क्वेश्चन है वीडियो में आप देख पा रहे होंगे फाइव फोर नाइन है, ये आपके यूनिट थ्री का क्वेश्चन है। इसके अंदर यदि हम ट्रू ऑप्शन की बात करें तो ये जो है आपका 93, 95 और 96 तीनों के तीनों आपके जो है ट्रू आंसर डाले गए हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए अभी जो है इतना ही क्वेश्चन हमारे पास हो चुका है जिसके ऊपर आप क्लेम कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है आपको ऐसा सॉलिड देना होगा प्रूफ जिससे कि वो जो CSIR NET वाले हैं वो आपके आंसर को मानने के लिए मजबूर हो जाएं। ऐसा सॉलिड प्रूफ आपको देना है। यदि आपको कोई चीज़ बुक से मिलती है उस बुक का आप नाम लिखेंगे और बुक के राइटर कौन है उस राइटर का भी नाम लिखेंगे और किस पेज पे वो चीज़ दिखाई गई है इसको भी आप देंगे। और यदि आप जो है किसी क्वेश्चन के अंदर उस क्वेश्चन का आंसर नहीं पाते हैं किसी बुक के अंदर तो आप क्या करेंगे, आप जो है एक वाइट पेपर पे जो अपना सोल्यूशन है उसको आप डालेंगे और किस किस तरीके से जो है ये ये ठीक हो रहा है उस बात को भी आप उसके अंदर डाल देंगे, ठीक है। और फाइनली आपको लिखना होगा कि कौन कौन सा आंसर ठीक है। ओके, तो ये सारी बातें आपको वहाँ पे अच्छे तरीके से इसका जो सोल्यूशन है जो आपको क्लेम करना है वो सॉलिड क्लेम दीजिएगा, सॉलिड प्रूफ क्वेश्चन का दीजिएगा ताकि सामने वाला जो है आपके क्वेश्चन से सहमत हो और आंसर की को चेंज करने की कोशिश करे। Okay, thank you for watching my video.